नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 7 March. खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार दरोगा भर्ती की मुख्य परीक्षा की तारीख का हुआ ऐलान। ambulance और अन्य वाहन खरीदने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। बिहार में आए कोरोना के 30 से कम मामले। बिहार के करीब 3 लाख शिक्षकों के लिए आई बुरी खबर। बिहार में शराबबंदी को लेकर 9 March को होगी अहम बैठक। अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बिहार दरोगा भर्ती की मुख्य परीक्षा की तारीख का हुआ ऐलान। बिहार दरोगा भर्ती की मुख्य परीक्षा की तारीख का ऐलान बीते दिन कर दिया गया है, जिसके तहत बिहार पुलिस के अधीन पुलिस अवर निरीक्षक और सार्जेंट अवर निरीक्षक के खाली पदों पर भर्ती के लिए 24 अप्रैल की तारीख निर्धारित की गई है। इस बाबत बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के विशेष कार्य पदाधिकारी ने अधिसूचना जारी कर दी है। मतलब कि बिहार पुलिस से जुड़ने के लिए 50 दिन से भी कम समय बचा है। इससे पहले दरोगा भर्ती के लिए बीते साल 26 दिसंबर 2021 को पीटी परीक्षा दो पालियों में आयोजित हुई थी। ambulance और अन्य वाहन खरीदने के लिए इस दिन तक करें आवेदन। अगर आप भी आने वाले दिनों में ambulance या अन्य वाहन खरीदने की सोच रहे हैं तो आपके पास 31 March तक का मौका है, क्योंकि 31 March तक आपको इसके लिए आवेदन देने का विकल्प दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ग्रामीण परिवहन योजना के तहत ambulance खरीदने का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। इसी कारण सरकार लक्ष्य पूरा करने के उद्देश्य से 4 March को एक पत्र भी जारी कर चुकी है और नौवें चरण के तहत आवेदन प्राप्त करने का निर्देश दे चुकी है। मुख्यमंत्री ग्राम परिवहन योजना के लिए नौवें चरण के तहत आवेदन लिया जाएगा। इसके लिए विभाग के द्वारा दिशा निर्देश भी जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही तारीख भी निर्धारित कर दी गई है। इच्छुक लोग निर्धारित तारीख तक ऑनलाइन आवेदन कर योजना का लाभ ले सकते हैं। March के तीसरे हफ्ते में ही छूटने लगेंगे लोगों के पसीने। March महीने की शुरुआत होने के साथ ही बिहार का तापमान तेजी से बढ़ने लगा है। आलम कुछ यूं है कि हर दिन के साथ तेज गर्मी का एहसास लोगों को हो रहा है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो बिहार के तापमान में 2 डिग्री के करीब वृद्धि दर्ज की गई है। वहीं प्रदेश का औसत अधिकतम तापमान बीते दिन उनतीस से इकतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो March के तीसरे सप्ताह से ही लोगों के माथे से पसीना बहना शुरू हो जाएगा। इसके बाद ही मौसम वैज्ञानिक का यह भी मानना है कि इस बार की गर्मी शुरुआती समय से ही लोगों की परेशानी बढ़ाने वाली है। मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश का मौसम काफी तेजी से करवट बदल रहा है। वातावरण में धीरे धीरे गर्मी बढ़ने लगी है। Jammu और Kashmir Police ने निकाली रिक्तियां। Jammu और Kashmir Police ने कांस्टेबल पुरुष और महिला के कुल मिलाकर 2700 पद पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास ऊंचाई और छाती के मानक शारीरिक माप के साथ मैट्रिक पास या समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 2 अप्रैल 2022 तक आधिकारिक website W W W dot J K police dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं।
बिहार में आए कोरोना के 30 से कम मामले। बिहार में कोविड 19 की संख्या में लगातार गिरावट जारी है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार बिहार में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 28 मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या 188 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में एक, गोपालगंज में एक, katihar में पांच, kishanganj में एक, lakhisarai में एक, nalanda में तीन, nawada में एक, patna में दो, purnea में एक, saharsa में दो, samastipur में चार, shiekhpura में पांच, siwan में एक मामले की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक लाख दस हजार छह सौ पंद्रह सैंपल की जांच हुई। वहीं इस दौरान तैंतालीस मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं। मुख्यमंत्री के Nal Jal Yojana की होगी ऑनलाइन मॉनिटरिंग। जहां बीते दिन बिहार के पीएचईडी मंत्री ने एक तरफ Nal Jal Yojana में गड़बड़ी की बात को स्वीकारा है, वहीं दूसरी तरफ अब Nal Jal Yojana की ऑनलाइन मॉनिटरिंग का आदेश मुख्यालय की तरफ से जारी किया गया है, जिसके तहत पंचायती राज और लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग द्वारा संचालित योजनाओं की मॉनिटरिंग अब मुख्यालय से होने वाली है। यानी कि अब सभी जिलों में संचालित Nal Jal Yojana की ऑनलाइन मॉनिटरिंग राज्य मुख्यालय से भी हो सकेगी। इसको लेकर Nal Jal Yojana के तहत जिलों में स्थापित आईओटी डिवाइस को लिंक किया जाएगा। किस जिले में कितनी जगहों पर पेयजल आपूर्ति बाधित रही, इसकी प्रतिदिन की रिपोर्ट मिलती रहेगी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार जल्द ही जिलों के डिवाइस को मुख्यालय से लिंक कर दिया जाएगा। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे पवन सिंह की। पवन सिंह एक भारतीय पार्श्व गायक, अभिनेता, संगीतकार, निर्माता, मंच कलाकार और मीडिया व्यक्तित्व हैं। उन्हें दो अंतर्राष्ट्रीय भोजपुरी फिल्म पुरस्कार मिले हैं। पवन सिंह का जन्म उन्नीस सौ छियासी में जोखरी आरा में एक राजपूत परिवार में हुआ था। उन्होंने अपने चाचा अजीत सिंह से गायन सीखा। सिंह ने बचपन से ही गाना और स्टेज शो करना शुरू कर दिया था। सिंह ने एक गायक के रूप में भोजपुरी भाषा के पॉप एल्बमों में काम किया है। उनका पहला एल्बम ओढ़निया वाला वाली था, जो उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुआ था। दो हज़ार चार में उन्होंने पहली फिल्म रंगीली चुनरिया तोहरे नाम से अभिनय की शुरुआत की थी। उन्होंने दो हज़ार सात की फिल्म रंगीली चुनरिया तोहरे नाम के साथ अपनी पहली मुख्य भूमिका भी निभाई थी। ऑटो पर सवार होते ही सुनाई देगा चमकी की धमकी वाला गाना। बिहार में चमकी बुखार एक बड़ी समस्या रही है। हर साल चमकी बुखार का कहर देखने को मिलता है। यही कारण है कि बिहार सरकार इस बार पहले से ही लोगों को जागरूक करने का अभियान शुरू करने वाली है। इसको लेकर ही उत्तर बिहार में अब स्वास्थ्य विभाग ने इस साल पहली बार सरकारी वाहनों के साथ निजी ऑटो को भी एईएस से जागरूकता के लिए चुना है। चमकी से बचाव के लिए एफएम रेडियो पर गाना बजेगा। पाँच सौ निजी ऑटो पर इस पर प्रचार किया जाएगा। इन पर चमकी को धमकी के पोस्टर भी लगाए गए हैं। दरअसल ये किसी को धमकी देने वाला गाना नहीं, बल्कि बच्चों की जानलेवा बीमारी एईएस से जंग का आगाज है, जिसके बाद ही अब आम लोगों को उत्तर बिहार में ऑटो पर चढ़ते ही चमकी को धमकी जैसे गाने सुनाई देंगे।
आबादी से कम है बिहार में लोगों के लिए अस्पताल। बिहार सरकार भले ही विकास के गाने गाती हो, लेकिन सच्चाई क्या है इसे आप भी जरूर अवगत होंगे। या सरकार की विकास गाथा का एक और उदाहरण आप ये जान लीजिए कि बड़े शहरों में आबादी ज्यादा है, लेकिन इलाज को अस्पताल काफी कम है। राजधानी patna की बात करें तो यहाँ पर 10 लाख की आबादी पर केवल सतासी हॉस्पिटल मौजूद है। विभाग के अनुसार बिहार में कुल बारह हजार तीन सौ अड़तीस सरकारी अस्पताल हैं। इसमें स्वास्थ्य उपकेंद्र, अतिरिक्त प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, रेफरल अस्पताल, अनुमंडलीय अस्पताल, जिला अस्पताल शामिल है। राज्य में प्रति 10 लाख की आबादी पर एक सौ उन्नीस सरकारी अस्पताल है। इसमें प्रति 10 लाख की आबादी पर sitamarhi में अठहत्तरवां, दरभंगा में सबसे कम तिरासी अस्पताल है। वहीं सभी जिलों का हाल लगभग ऐसा ही है। बिहार में शराबबंदी को लेकर 9 मार्च को होगी अहम बैठक। बिहार में शराबबंदी कानून को सख्ती से लागू करवाने के लिए बिहार सरकार लगातार काम कर रही है। इसी कड़ी में शराबबंदी को लेकर 9 मार्च को अहम बैठक बुलाई गई। होली को देखते हुए शराबबंदी कानून के सख्ती से अनुपालन को लेकर मुख्य सचिव आमिर सुबहानी 9 मार्च को अफसरों के साथ बैठक करेंगे। बैठक में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी प्रमंडलीय आयुक्त, आईजी, डीआईजी, जिलाधिकारी, पुलिस अधीक्षक, एसडीओ, डीएसपी और मद्य निषेध अधीक्षक शामिल होंगे। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव, डीजीपी सहित सभी एडीजी और नेपाल सीमा पर तैनात एसएसबी के आईजी भी बैठक में जुड़ेंगे, जहां पर ही पर्व के दौरान विधि व्यवस्था सहित अन्य मुद्दों पर भी चर्चा की जाएगी। बिहार के करीब तीन लाख शिक्षकों के लिए आई बुरी खबर। बिहार के करीब तीन लाख शिक्षकों के लिए होली से पहले ही बुरी खबर सामने आई है। अफसरों की लापरवाही के कारण पंद्रह प्रतिशत वेतन के साथ भुगतान में अभी और देरी होगी। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार छब्बीस जिलों में शिक्षकों के डिजिटल हस्ताक्षर मुद्रित का काम अभी तक पूरा नहीं हुआ है। हालांकि यह काम सत्ताईस जनवरी तक पूरा होना था और फरवरी में शिक्षकों के वेतन भुगतान को किया जाना था। इसे गंभीरता से लेते हुए शिक्षा विभाग ने संबंधित जिला शिक्षा अधिकारियों और जिला कार्यक्रम पदाधिकारियों से स्पष्टीकरण पूछते हुए तीन दिनों के अंदर जवाब मांगा है। आपको बता दें, विभागीय समीक्षा में ये बात सामने आई है कि संबंधित जिलों में शिक्षकों को वेतन पुर्जा निर्गत की कार्रवाई भी शिथिल है। पूर्व मध्य रेल ने बनाया कमाई का नया रिकॉर्ड। पूर्व मध्य रेल ने बीते दिन नया रिकॉर्ड बनाया है, जिसके तहत ही रेलवे ने वित्त वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में पांच मार्च तक पुमरे का राजस्व बीस हजार करोड़ रुपए को पार कर लिया है। ये पिछले वित्त वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस की तुलना में पांच हजार पांच सौ छब्बीस दशमलव छह शून्य करोड़ रुपए ज्यादा है। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार के अनुसार एक वित्त वर्ष में बीस हजार करोड़ रुपए पुमरे के किसी भी वित्त वर्ष में प्राप्त रेल राजस्व की तुलना में सबसे अधिक है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, कोरोना के कारण लंबे समय तक रेल सेवाओं के असामान्य रहने के बाद भी पुमरे के राजस्व में रिकॉर्ड वृद्धि ने बड़ी उपलब्धि हासिल की है। चिराग पासवान ने घोषित किए पांच उम्मीदवार। आगामी बिहार विधान परिषद चुनाव को लेकर बिहार में तैयारियां अभी से ही देखने को मिल रही है। चुनाव आयोग के चुनाव की तारीख की आधिकारिक घोषणा के बाद से ही सभी राजनीतिक पार्टियों ने भी अपने अपने उम्मीदवारों को उतारने का काम किया है। इसी कड़ी में चिराग पासवान ने बीते दिन पांच उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की, जिसके तहत jehanabad अरवल से सत्येंद्र शर्मा, nalanda से नरेश प्रसाद सिंह, rohtas kaimur से रविशंकर पासवान, दरभंगा से विपिन पाठक, saharsa madhepura supaul से गंगा सागर कुमार उर्फ छत्री यादव के नाम है। जानकार मान रहे हैं कि ये सभी ऐसे उम्मीदवार हैं जो भाजपा को कड़ी टक्कर मैदान में दे सकते हैं। अपने समाज सुधार अभियान के दिन सीएम ने बताया क्यों पैदा होते हैं बौने और मंदबुद्धि बच्चे। समाज सुधार अभियान के माध्यम से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार बिहार के अलग अलग जिलों में घूम घूम कर समाज सुधार को लेकर मुहिम तेज करते देखे गए। वहीं इस अभियान के तहत बीते दिन उनका आखिरी दौरा देखने को मिला। इसी दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा कि बाल विवाह के कारण कई तरह की समस्याएं होती है, इस वजह से ही बौने और मंदबुद्धि के बच्चे पैदा होते हैं। अभी लड़की की शादी के लिए न्यूनतम उम्र अठारह साल है, जिसे बढ़ाकर इक्कीस साल करने का प्रस्ताव केंद्र ने रखा है। दहेज प्रथा और पर तंज कसते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि कुछ लोग जो दहेज लेते हैं तो आश्चर्य लगता है, दहेज लेकर शादी करने वालों का बहिष्कार करें। रणजी ट्रॉफी में नहीं जीत सका बिहार। रणजी ट्रॉफी मुकाबले में बिहार को मायूसी का सामना करना पड़ा। बिहार और अरुणाचल प्रदेश के बीच हुए मैच में बिहार की टीम ने कड़ा संघर्ष किया, लेकिन जीत से पंद्रह रन पहले ही पूरी टीम ऑल आउट हो गई। आपको बता दें कि कोलकाता के बाईस यार्ड सॉल्ट लेक में बिहार और अरुणाचल प्रदेश के बीच ये मुकाबला हुआ। पहली पारी में अरुणाचल प्रदेश की टीम ने एक सौ छियानवे रन बनाए थे, वहीं बिहार की पूरी टीम एक सौ नौ रन ही बना सकी। इस तरह अरुणाचल प्रदेश की टीम ने पहली पारी में सतासी रन की बढ़त हासिल की थी। वहीं दूसरी पारी में अरुणाचल प्रदेश की पूरी टीम तिरपन रन पर ऑल आउट हो गई। वहीं बिहार की टीम को जीत के लिए तीन सौ इकतालीस रनों का लक्ष्य मिला था। बिहार एमएलसी चुनाव के लिए भाजपा ने की बैठक। बिहार में विधान परिषद चुनाव की तारीख का आधिकारिक ऐलान हो चुका है। इसी को लेकर बिहार का लगभग सभी राजनीतिक दल अपने अपनी तैयारियों में जुटा हुआ है। इसी कड़ी में भाजपा ने भी चुनाव के मद्देनजर बीते दिन बैठक बुलाई थी, जिसकी अध्यक्षता संजय जायसवाल ने की। बैठक खत्म होने के बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने कहा कि एमएलसी उम्मीदवारों के नाम की सूची केंद्रीय नेतृत्व को भेजी जाएगी। आखिरी निर्णय केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से ही लिया जाएगा। संजय जायसवाल ने कहा कि दो तीन दिनों में उम्मीदवारों के नाम का ऐलान हो जाएगा। यूक्रेन में फंसे अड़तीस और छात्र पहुंचे बिहार। रूस और यूक्रेन के बीच जारी गतिरोध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। यही कारण है कि वहां पर फंसे भारतीय भी लगातार वापस आ रहे हैं। बिहार के छात्र भी इसी कड़ी में लगातार वापस लौट रहे हैं। इसके तहत ही बीते दिन बिहार के अड़तीस छात्र एक बार फिर से बिहार लौट आए हैं। एयरपोर्ट पर परिजन अपने बच्चों से मिलकर काफी ज्यादा भावुक नजर आए। आपको बता दें कि बिहार वासियों के लिए बिहार सरकार द्वारा विशेष प्रबंधन के तहत दिल्ली तक पहुंचने वाले नागरिकों और छात्रों को बिहार आने के लिए निःशुल्क हवाई टिकट उपलब्ध करवाई जा रही है। देर रात्रि दिल्ली एयरपोर्ट पहुंचने वालों को रात्रि विश्राम की व्यवस्था बिहार निवास में की जा रही है। पीएचईडी मंत्री ने स्वीकारी Nal Jal Yojana में गड़बड़ी की बात। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की महत्वाकांक्षी Nal Jal Yojana में गड़बड़ी की बात लगातार कही जा रही थी, लेकिन सरकार की तरफ से अब तक इस आरोप पर किसी ने सहमति नहीं भरी थी। लेकिन अब पीएचईडी मंत्री ने खुद ही Nal Jal Yojana में गड़बड़ी की बात को स्वीकारा है, जिसके तहत ही बिहार के पीएचईडी मंत्री रामप्रीत पासवान ने माना है कि बिहार में Nal Jal Yojana में गड़बड़ी हुई है। हालांकि उन्होंने कहा कि जो भी इस गड़बड़ी में संलिप्त पाए गए हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी हुई है। मंत्री ने बताया कि पहाड़ी इलाकों को छोड़ दे तो राज्य के ज्यादातर जगहों पर शुद्ध पेयजल लोगों को पहुंचाया जा रहा है। हम लोगों ने वार्ड पार्षद और मुखिया पर भरोसा किया है, लेकिन कई लोगों ने गड़बड़ी भी की है।
जनौषधि दिवस से मिलेगी आम लोगों को जानकारी। बिहार विधानसभा में याचिका समिति के सभापति और भाजपा के वरीय नेता डॉक्टर प्रेम कुमार ने बीते दिन इस बात की जानकारी दी कि आम लोगों को जन औषधि दिवस में इस बात की जानकारी मिलेगी कि जन औषधि केंद्र से दवा खरीदकर स्वास्थ्य लाभ कैसे लिया जाता है। इस बाबत भाजपा के वरीय नेता डॉक्टर प्रेम कुमार ने बताया है कि प्रधानमंत्री मोदी की दूरदर्शिता सबका कल्याण, स्वस्थ भारत, सुखी भारत की कल्पना को साकार और आत्मसात करने के लिए ही केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री जन औषधि योजना को लाने का काम किया है। आज इसकी जानकारी जन जन तक पहुंचाने के लिए और योजना का लाभ लेने के लिए जन औषधि दिवस मनाया जा रहा है। बीपीएससी मोटर व्हीकल इंस्पेक्टर परीक्षा में 45 प्रतिशत उम्मीदवारों ने लिया हिस्सा। बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से शनिवार और रविवार को एमवीआई के लिए परीक्षा का आयोजन किया गया था। इसको लेकर राजधानी patna में छह केंद्र बनाए गए थे, जिसमें ही लगभग नब्बे पदों के लिए हुई इस परीक्षा में पैंतालीस प्रतिशत उपस्थिति देखने को मिली। वहीं इकतीस सौ इसमें शामिल हुए थे। इसकी जानकारी आयोग के अध्यक्ष रविंद्र कुमार ने दी है। उन्होंने बताया कि छात्रों को परीक्षा केंद्र पर एक घंटा पहले बुलाया था। परीक्षा में पूरी तरह बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए थे। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत में 1835 में यूरोपीय साहित्य और विज्ञान के प्रचार प्रसार को बढ़ावा देने का प्रस्ताव लाया गया। पाकिस्तान और भारत आतंकवाद पर जांच में मदद के लिए 2007 में तैयार हुआ। अंतरिक्ष यात्रियों ने मंगल ग्रह पर झील की 2008 में खोज की। भारतीय अभिनेता अनुपम खेर का 1955 में जन्म हुआ। भारत के प्रसिद्ध पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी नरी कॉन्ट्रैक्टर का उन्नीस सौ चौंतीस में जन्म हुआ। हिंदी फिल्म में प्रसिद्ध संगीतकार रवि का 2012 में निधन हुआ। भारतीय गुरु परमहंस योगानंद जी का उन्नीस सौ बावन में निधन हुआ था। विराट कोहली पर भी चढ़ा पुष्पा का बुखार। भारत ने पहले टेस्ट में श्रीलंका को पारी और 222 रनों से रौंदकर सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली है। ये मैच कई मायनों में दोनों टीम के लिए खास रहा। जहां विराट कोहली अपना सौवां टेस्ट मैच खेलने उतरे थे, तो वहीं श्रीलंका की टीम ने अपना तीन सौवां मैच खेला। विराट ने बल्लेबाजी से नहीं तो अपने एक्शन से ही फैंस का दिल जीत लिया। मैच के तीसरे दिन उन्होंने मैदान पर कुछ इस तरह का सेलिब्रेशन किया, जो कि सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा वायरल हो रहा है। मोहाली टेस्ट के तीसरे दिन श्रीलंकाई पारी के इक्यावनवें ओवर में रविंद्र जडेजा ने जब जब लसित एम्बुलदेनिया को विकेटकीपर ऋषभ पंत के हाथों कैच आउट कराया तो बीच मैदान में कोहली पुष्पा फिल्म के मैं झुकेगा नहीं का स्टेप करते देखे गए और रविंद्र जडेजा के मजे भी लेते हुए दिखाई दिए। सोनाक्षी सिन्हा के खिलाफ गैर जमानती वारंट हुआ जारी। बिहार से निकली अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा कानूनी पचड़े में फंसती नजर आ रही है। मिली जानकारी के अनुसार बीते दिन सोनाक्षी सिन्हा के खिलाफ गैर जमानती वारंट भी जारी किया गया। दरअसल धोखाधड़ी के एक मामले में सोनाक्षी के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया गया है। बता दें कि यह मामला चार साल पुराना है। पैसे लेकर इवेंट में शामिल न होने के मामले में सोनाक्षी के खिलाफ मुरादाबाद की एक अदालत ने गैर जमानती वारंट जारी किया है। इसके बाद ही अब सोनाक्षी को पच्चीस अप्रैल को कोर्ट में पेश होना है। मोबाइल से बुक करें प्लेटफॉर्म और जनरल टिकट। टिकट काउंटर पर लगने वाली लंबी लाइन की वजह से अनारक्षित यानी कि जनरल टिकट लेने के चक्कर में कई बार ट्रेन छूट जाती है। ऐसे में मोबाइल से ऑनलाइन टिकट लिया जा सकता है। इस काम में यूटीएस मोबाइल ऐप आपकी मदद करेगा। इस ऐप से जनरल के साथ ही प्लेटफॉर्म टिकट को आसानी से लिया जा सकता है। इस ऐप को इंडियन रेलवे की तरफ से शुरू किया गया है, जिसमें प्लेटफॉर्म के नजदीक से मोबाइल के जरिए टिकट बुक किया जा सकता है। या तो UTS app Google Play Store से डाउनलोड किया जा सकता है।
गांजा की तस्करी में बिहार सबसे आगे। बिहार गांजा की तस्करी में सबसे आगे है। डीआरआई की रिपोर्ट में यह हकीकत सामने आई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पूरे देश में जब्त किए गए पैंतालीस हजार पांच सौ बानवे किलो गांजा का तीस फीसदी हिस्सा यहीं से बरामद किया गया है। ज्ञात हो डीआरआई की रिपोर्ट में मुख्य रूप से दो हज़ार बीस में की गई जब्ती से जुड़े आंकड़ों को प्रस्तुत किया गया। दो हज़ार इक्कीस में ही की गई जब्ती से जुड़ी रिपोर्ट में डीआरआई के स्तर से प्रकाशित नहीं हुई है, परंतु ये तय है कि दो हज़ार इक्कीस में गांजा के जब्ती की मात्रा में थोड़ी बढ़ोतरी जरूर हुई है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है कहकशा महजवी, प्रेमचंद्र प्रसाद, महमूद किंग, गौतम कुमार, बबीता यादव, श्वेता रॉय प्रदीप, गौतम कुमार, राम बाबू कुमार, नुन्नू कुमार, राजीव कुमार, ओम कुमार सिंह। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिहार की वर्तमान कानून व्यवस्था से आप खुश हैं या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।